भाई भेन जोडता तो केवल मेरा सत्गुरु है और तोड़ देते हैं अपने कर्म, इसका ग्यान प्राप्त करने के बाद भी यदि इसके पीछे नहीं चलते ना, और हम अपने कर्मों का अपने हिसाब से करते चले जाते हैं, निभाते चले जाते हैं, तो फिर इसका साथ जाता है उसे तीन लोक में कहीं ठिकाना मिल नहीं सकता सद्गुरु तो सारे संसार को सुखी करने के लिए आता है परंतु इसकी उदारता का इसकी रहमत का सारा संसार कभी भी लाव नहीं उठा पाता आपने उठाया है तो आपको मुबारक है परंतु अब ये फर्ज भी तो नहीं है, सभी ब्रहमग्यानी नहीं है तो यह हमारा फर्ज बनता है कि हम अपने परिवार के सभी सदस्यों को इस ब्रहमग्यान से जोड़ें इस नराकार से अपने सत्गुरु से जोड़ें, ताकि मानस जीवन का उदेश से भी पूरण हो और मनुस्य का जीवन हमारा आननद से बीतता भी चला जाए यद भी ये बात फिर से मैं आपके चरणों में रखना चाहूंगा, कि हम किसी को भी जोड़ नहीं सकते, ये हमारी ओकाद ही नहीं है, जोड़ने का काम ये करता है, इसकी अनमौल दात हमें मिली है तो हम इस दात को जन जन तक पहुचाएं, और यदि जन जन तक भी नहीं पहुचा सकते तो कम से कम अपने परिवार के सदस्यों को तो इसका लाभ दिला दें इतना तो हम करी सकते हैं उन्हें हम बता से ही सकते हैं, कि हम किस आनंद का अनुभब महसूस कर रहे हैं मुझे कई कमेंड प्राप्त होते हैं जिन में भाई बहन लिखते हैं महापुर्शो जी मैं अकेला ही अपने परिवार में बरहमग्यानी हूँ तो भाईया अकेले बरहमग्यानी क्यों हो अपने परिबार को भी ब्रहम ग्यान से जोड़ो ना आप अपने भाई को अपने बहन को अपने पत्नी को अपने बच्चों को अपने माता को अपने पिता को इन सब को प्रेम करते हो ना तो फिर इस प्रेम के सागर से जोड़ो आप अकेले ही इसका अनंद क्यों ले रहे हो आप कहते हैं कि वो आपके बात मानती है नहीं हम किस तरह से उनसे बात सूरू करें तो मैं जहां तक मेरी बात है मैंने ग्यान प्राप्ति के बाद में अपनी माता जी को ब्रहम ग्यान दिलवाया पिता जी को ब्रहम ग्यान दिलौ आया शादी के बाद जो जीवन संगनी मुझे मिली इनकी करपा से उन्हें मैंने ब्रहम ग्यान दिलाया दो बच्चे सत्गुरु ने परदान किये हैं उन दोनों को ब्रहम ग्यान दिलाया पास पड़ोस बालों को ब्रहम ग्यान दिलाया और सत्गुरु ने उन्हें निकाल करके बाहर कर दिया और ऐसे तमाम ऐसे तमाम महात्माओं को मैं जानता हूँ जो बरसो बरस तक 10-20 बरसो तक भी जो जुड़े रही नराकार से और अब वो इस परमात्म से जुड़े हुए नहीं है अलग है ऐसा क्यों होता है ये तो यही जान सकते हैं ऐसा क्यों करते हैं परन्तु हमारा जितना काम है हम उतना तो करें हमने जिने प्रेम किया है जो हमारे सब से नजदी की है उन्हें प्रेरणा दें इस ब्रहमग्यान को लेने की क्योंकि मानस जनम मिला ही इसलिए है मनुस्य जो बन करके हम पैदा हुए हैं हम जो जीब हैं हम जो मनुस्य बन करके पैदा हुए हैं तो हम इसलिए पैदा हुए हैं कि हम अपने इस रूप को जान ले और इस शरीर को छोड़ कर इसमें हम लीन हो जाएं किसी को भी इस ब्रहमग्यान से जोड़ने का का जीवन या आपके जीवन में आप कुछ बदल गया है आपकी आबाज पहले से कहीं ज़्यादा मीठी हो गई है आपका ब्याभार पहले से कहीं ज़्यादा आत्मिय हो गया है आप लोगों को प्रेम भरी नजर से देखते हैं अच्छे अच्छी बाते करते हैं और सब की साह औरों को दिख्षित कराने से पहले अपने आपको दिख्षित करना पड़ता है अपने आपको बदलना पड़ता है आप अपने आपको बदलेंगे तो ये अपने आप जोड़ देंगे जोड़ना है इनका काम है आप केबल एक बार उनसे बात करेंगे और बाकी इनका काम बन जाता है ये अपने आप जोड़ते हैं आप इस बात को माल ले कि हमारा काम केबल और केबल इस मिशन की आवाज को इनकी आवाज को जन जन तक और जन जन से भी पहले अपने परिवार के लोगों तक पहुंचाना जरूरी है हम जिस दिन अपने आपको बदल लेते हैं हमारे जीबन में उतरना शुरू हो जाता है सुख, शांती और हमारा जीबन बन जाता है दूसरों से बिलकुल अलग फिर लोग हमें आश्चरी के नजर से देखते हैं पूछते हैं तो हम सीधे उन से कहते हैं कि हमारे जीबन में जो बदलाब आया है इनकी वजह से आया है यहां से आते हैं सुख, यहां से आते हैं बदलाब यहां से आती हैं शांती आप भी यह दी चाहें तो इनके चरणों में पहुँच करके अपने जीबन को सुखी और शांत कर सकते हैं भाईयो ब Besides तो करना पड़ेगा, अपने आपको change तो करना ही पड़ेगा, change किये बिना हम किसी को भी प्रेरित नहीं कर सकते, बाहर बालों की तो बात छोड़िये हम अपने घरबालों को भी प्रेरणा नहीं दे सकते और यदि बदलाब हो गया, तो सबसे पहले उस बदलाब का असर आएगा हमारे घर में, हम अपने घरबालों से कह सकेंगे, कि हमारे जीवन में जो सुख है, शांती हैं, उसके मूल स्रोत ये हैं, आप भी आओ, यदि और अधिक सुख प्राप्त करना चाहते हो, और अधिक श उनकी परिशानिया यदि दूर हो सकती हैं, तो इनकी करपा से आप अपने घरबालों को बिस्वास दिलाओ, उनसे प्रार्थना करो, और उससे पहले अपने आपको चेंज करो, अपने आपको दिखाओ कि आपने इनकी करपा से अपने जीवन को सुख है कर लिया है, और उसका ये लोग भी सुखी हो जाता है, और परलोग ये लोग भी सुखी हो जाता है, दोनों लोगों की बाजी वो जीत जाता है, मनुस्य जनम का उद्देश्य पूर्ण हो जाता है, और फिर वो भी दूसरों के प्रेरणा सुरोत बन जाते हैं, तो करपा करो, बक्षिश करो, सबसे पहले अपने आप में परिवर्तन और जब अपने आप में परिवर्तन होगा आप प्रेरना देंगे अपने परिवार वालों को उनसे बात करेंगे कि भाई प्रापत मानुस देहुरिया गौबिंद मिलन की ये तेरी बरिया बारी है परमात्मा से मिलने की और ये परमात हो जाता है फिर उसे कुछ और पाने के लिए शेस नहीं रहता बक्षिश करो करपा करो इस वीडियो के बारे में आप अपनी राय कमेंट में जरूर कीजेगा मैं इंतजार करूँगा और इस वीडियो को अधिस से दिख शेयर करना बिलकुल भी मत भूलना इनी शब्दों के स जैहिंद नमस्कार और प्यार भरी धन्नकार